सबसे पहले मैंने पट्टी को तैयार कर लेना है, लेकिन उसके लिए मैंने पट्टी को एक इंच चौड़ाई में और लंबाई में ये छत्तीस इंच cutting कर लिया है। इस तरीके से आपने पट्टी को तैयार कर लेना है। ऊपर से लेस को इस तरीके से रख लेना होगा और यहाँ से तकरीबन एक सूत का दबाव लेते हुए हम लोगों ने लेस को लगा लेना है। तो पट्टी को हम लोगों ने उरेब cutting कर लेना है, बुकरम हो या कपड़ा, दोनों को हम लोगों ने उरेब cutting करके छुपका लेना है। इस पट्टी को सीधी बिल्कुल भी नहीं रखनी, बाद में हमें रिंग बनाने में मसला होगा, तो इसलिए आप लोगों ने उरेब तैयार कर लेनी है पट्टी, ताकि हमें रिंग बनाने में कोई मुश्किल ना हो। ठीक है, इसी तरीके से आपने लेस को लगा लेना है। लेस को लगाने के बाद आपने इस तरीके से ये कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करना है। ये देखिएगा, इस तरीके से फोल्ड करने के बाद ये तकरीबन ये जो है हमारी जो ब्लू पट्टी है वो तकरीबन दो सूत तैयार आएगी। ठीक है, इस तरीके से इस तरीके से आप लोगों ने फोल्ड करना है और बिल्कुल किनारे की सिलाई लगाते हुए आप लोगों ने इसको अच्छी तरीके से बना लेना है। अगर आप सिलाई नहीं लगा सकते तो आप लोगों ने पहले इसको इस्त्री कर लेना है। इस्त्री कर लेने के बाद फिर आप लोगों ने इस तरीके से किनारे की सिलाई लगा लीजिएगा। मैं हाथ से इस तरीके से फोल्ड करके ही लगा रहा हूँ। अगर आपसे नहीं लग रही तो आप लोगों ने पहले इस्त्री कर लेना है। इस तरीके से इस्त्री कर लेने के बाद फिर आप लोग किनारे की सिलाई लगा सकते हो। तो चले जी, आगे चल के हम लोग गले की cutting वगैरह भी सीखते हैं। पट्टी बना के मैंने तैयार कर लिया है। इसी तरीके से आप लोगों ने इस पट्टी को तैयार कर लेना है। तो चलिए जी, इस पट्टी का आगे जो है ना हम लोग रिंग भी बनाना सीखते हैं। गले के लिए मैंने बुकरम को बिछा लिया है और इसी तरीके से आपने जितना गला पहनना है आपने उस हिसाब से ऊपर से गले का निशान लगा लेना है। मैंने तीन इंच पे लगा लिया है तो ये छः इंच तैयार आएगा। अगर आप चाहें तो कम ज़्यादा कर सकते हैं। और उसके बाद डीप पे मैंने साढ़े पाँच इंच पे निशान लगा लिया है तो ये पाँच इंच गला तैयार आएगा इस तरीके से। ठीक है, निशान लगाने के बाद आपने गले की शेप दे देनी है। गले की शेप देने के बाद आपने इसकी जो स्लिट है उसकी लेंथ नापनी होगी। तो ऊपर से मैं तकरीबन ग्यारह इंच पे रख लूँगा। ग्यारह इंच पे निशान लगाने के बाद मैं गले की स्लिट भी cutting कर लूँगा। ये देखिएगा, इस तरीके से निशान लगाना है। तकरीबन यहाँ से एक सूत का दबाव लेते हुए हम लोगों ने गले की cutting कर लेनी है। तो चलिए जी, जल्दी से इस गले को cutting कर लेते हैं।
गले को मैंने cutting कर लिया है। गले को cutting कर लेने के बाद आप लोगों ने जो आपके पास कमीज़ का फालतू कपड़ा होगा आपने इसके ऊपर इसको चिपका लेना है। गले की जो भी साइज़ आपने रख लिया है ऊपर से आप लोगों ने इसको नाप लेना है। नापने के बाद आपने इस्त्री की मदद से इसको अच्छी तरीके से चिपका लेना होगा और उसके बाद इसका जो है ना आधा आधा इंच का दबाव छोड़ के बाकी जो फालतू कपड़ा होगा उसको हम लोगों ने cutting कर लेना है। गले को मैंने चिपका के तैयार कर लिया है। गले को चिपकाने के बाद ये जो मैंने पट्टी बना के तैयार कर लिया था इसकी जो रिंग है वो मैं अभी आपको बना के दिखा देता हूँ। इस्त्री को आप लोगों ने गर्म कर लेना है अच्छी तरीके से। गर्म कर लेने के बाद आपने इस तरीके से इस पट्टी को घुमाना है। ये देखिएगा इस तरीके से, ठीक है। तकरीबन इसकी जो चौड़ाई है वो डेढ़ इंच आएगी और लंबाई में ये तकरीबन डेढ़ इंच आप लोगों ने इस तरीके से इस रिंग को बना के तैयार कर लेना है, ठीक है। इस तरीके से ये रिंग बनाने हैं। जितने आपको ये रिंग चाहिए होंगे आप लोगों ने इस तरीके से इतने रिंग बनाने होंगे। रिंग बनाने के बाद आपने ये वाली जो लेस है वो मैंने गले पे लगानी है। तो चलिए जी जल्दी से मशीन पे और हम लोग आगे चल के ये सारी चीज़ें सीखते हैं। सबसे पहले मैं गले पे बुकरम के साथ साथ सिलाई लगा लूँगा ताकि मुझे गले पे लेस लगाने में आसानी हो। इस तरीके से मैं सिलाई लगा लूँगा बुकरम के साथ साथ। सिलाई लगाने के बाद उस सिलाई के ऊपर रख के मुझे लेस को लगा लेना होगा। ये देखिएगा यहाँ पर मुझे गेप है तो मैं गेप पे लेस नहीं लगा लूँगा। इस तरीके से ये देखिए लेस को रखना है ऊपर। रखने के बाद बिल्कुल लेस पे मुझे सिलाई लगानी होगी और जो सिलाई होगी वो मैंने एक जैसी लगानी है। लेस की जो सीधी साइड होगी वो ऊपर मशीन की तरफ रख लेनी है। मशीन की तरफ रखने के बाद यहाँ पे लाके मुझे जो कट वाली निशान है वहाँ पे मुझे गैप छोड़ना होगा इस तरीके से, ठीक है। जितना मैंने कट पे गैप रखा है उतना ही मुझे गैप ऊपर गले पे भी रखना होगा। इस तरीके से गैप रखने के बाद मुझे इस तरीके से पूरे गले पे इस लेस को लगा लेना होगा। ये देखिएगा इस तरीके से लेस को लगा लेने के बाद मैं सबसे पहले फरन को इस तरीके से बिछा लूँगा। फरन को बिछाने के बाद मैंने सीधी साइड से उल्टी साइड की तरफ इस गले को पलटी करना होगा। ये देखिएगा इस तरीके से, ठीक है। गले पे आप लोगों ने सबसे पहले आलपिन्स लगाने होंगे ताकि आप लोगों का जो गला होगा उसका सेंटर आउट नहीं होगा। मेरा हाथ सेट हुआ हुआ है इसलिए मैं बगैर आलपिन से इस गले को पलटी कर सकता हूँ। आप लोगों ने पहले इस पे सेंटर को अच्छी तरीके से बिठाना होगा और उसके बाद आप लोगों ने आलपिन्स लगाने होंगे ताकि इस जो गले है, गले का जो सेंटर है वो आउट ना हो, ठीक है। इस तरीके से आप लोगों ने सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने के बाद इसको अच्छी तरीके से cutting कर लेना है और पलटी करके इस्त्री कर लेना है।
गले को मैंने पलटी करके इस्त्री कर लिया है और इसकी जो डीप है वो मैं सात इंच रख लूँगा। तैयार जो है गला हमारा साढ़े छः इंच आ जाएगा। इस तरीके से यहाँ से जो मैंने निशान लगाया है वहाँ से नीचे मुझे रिंग लगाने होंगे और वहाँ से ऊपर हमारा गले की जो साइज़ है वो फिक्स होगी, वहाँ से ऊपर ओपन होगा। तो इस तरीके से किनारे की सिलाई लगाते हुए मुझे उस निशान पे जाकर रुकना होगा और उसके बाद फिर मुझे इस तरीके से रिंग लगानी होगी। रिंग की जो चौड़ाई है वो तकरीबन पौने दो इंच है और इसकी जो लंबाई होगी वो तकरीबन पौने इंच होगी इस तरीके से, ठीक है। जो बाहर मैंने जो लिंक रिंग को निकाला है वो पौने इंच है और इसकी जो चौड़ाई है वो तकरीबन पौने दो इंच है। इसी तरीके से आप लोगों ने रिंग को लगाना है और रिंग की जो साइज़ है वो आप अपनी मर्ज़ी से रख सकते हैं, कम या ज़्यादा, जितना आपको बेहतर लगे और जितना आपको अच्छा लगे, ठीक है। इस तरीके से जितनी भी इस पर रिंग आएंगे वो मैंने इस पे स्लिट पे लगा लेना है। स्लिट पे लगाने के बाद इस पर मुझे बटन टेक भी लगाना होगा। तो चले जी हम लोग पहले बटन टेक को तैयार कर लेते हैं और उसके बाद इसके नीचे जो है ना हम लोगों ने बटन टेक को रख के लगा लेना है। तो मैंने एक साइड पे इस तरीके से रिंग मैंने बना के तैयार कर लिए हैं, लगा लिए हैं और यहाँ से मैंने इस तरीके से स्लिट को नाप लूँगा। नापने के बाद निशान लगा लूँगा और उसके बाद दूसरी साइड से मुझे बटन टेक को लगाना होगा। यहाँ से इस तरीके से मुझे दूसरी साइड पे किनारे की सिलाई लगाते हुए हम लोगों ने वहाँ पे ला के रोकना होगा जहाँ पे मैंने अभी निशान उठा लिया है। तो इस तरीके से इस मैंने नीचे बटन टेक को रख लेना होगा। नीचे बटन टेक को रखने के बाद इस तरीके से किनारे की सिलाई बिल्कुल एक जैसी लगानी है, ठीक है। इस तरीके से लगाने के बाद मुझे रिंग वाली जो साइड है वो मैंने बटन टेक के ऊपर रखना होगा इस तरीके से, ठीक है। और जो बटन टेक के ऊपर रखेंगे वो जो सिलाई होगी हम लोगों ने एक जैसी रखनी है, बिल्कुल मिला के चलना है। आप अपनी कुर्ती पे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। रिंग के साथ मैंने लेस भी लगा लिया है गले पे, बहुत ही प्यारा लग रहा है और यूनिक डिज़ाइन मैंने बना कर तैयार कर लिया है। वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो समझ में आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मैं ऐसी वीडियो हमेशा लाता रहता हूँ। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।